हाँ जी, तो क्या हाल है? ठीक है दोस्तों, आज का जो क्यूएनए है ये हम लोग थोड़ा सा अलग करने वाले हैं, क्योंकि जो सवाल है ना इसमें ये हम उठाने वाले हैं अपने फेसबुक से, क्योंकि यूट्यूब से हमने बहुत बार उठाए हैं, फेसबुक से हम पहली बार उठाने जा रहे हैं, क्योंकि फेसबुक पर भी बहुत सारे लोग सवाल करते हैं। तो पहला जो सवाल है ये लिखने वाले हैं अरुण देहाती कवि जी। लिखते हैं, hi Jhand ji, hi brother, मेरा सवाल ये है कि जब हम अश्लील सॉन्ग लिखेंगे तभी हिट होगा क्या? क्योंकि जितना अश्लील गाना पर व्यूज़ आता है और ट्रेंड करता है उतना अच्छा गाना पर नहीं आता। क्या करें, जनता भी वही सुनना चाहती है, लेकिन लोग राइटर और सिंगर को ही दोषी ठहराते हैं। देखिए भैया, ऐसा है कि मैं भी अश्लीलता का विरोधी हूँ, बट मैं बोलता वही हूँ जो सच होता है। भोजपुरी एल्बम गाने सुनने वाली जितनी भी ऑडियंस है उसमें से 90% लोग अश्लीलता के समर्थक हैं, 10% लोग ऐसे हैं जो अश्लीलता के विरोधी हैं। तो अगर आप अश्लील गीत गाते हो तो 100% लोग सुनेंगे। जानते हो कैसे? 90% तो अश्लीलता के समर्थक हैं, वो तो सुनेंगे ही सुनेंगे। बाकी के जो 10% बचते हैं जो अश्लीलता के खिलाफ हैं, अश्लीलता के विरोधी हैं, उन्हें भी सुनना पड़ेगा मजबूरी में, क्योंकि भाई उनको विरोध करना है तो सुनना पड़ेगा। अब बिना सुने कैसे विरोध करेंगे? <laughs> अगर आप इंडस्ट्री में नए आए हैं, आप गाना गा करके अपना करियर बिल्ड करना चाहते हैं, तो भैया आपको दो काम करने होंगे। पहला, या तो आप अश्लीलता फैलाओ, या तो भैया आप कंट्रोवर्सी करो। आप सोचें कि मैं साफ सुथरा गाने गा करके बहुत अच्छा गा करके आगे बढ़ूंगा, तो भैया लुल्ल बटा घंटा, आप रहने दो, आपसे नहीं होगा। भोजपुरी में जितने भी सिंगर आज के दौर में जो बड़े सिंगर हैं, जो आगे बढ़े हैं, उनका बैकग्राउंड उठा के देख लो वो लोग पहले क्या गाते थे। जब आप फेमस हो जाएंगे, बड़े स्टार बन जाएंगे, लाइक बड़े स्टारों की तरह, तो आप कुछ भी गाएंगे तो वो चलेगा। अभी खेसारी लाल को देख लो, pawan singh को देख लो, ये लोग कुछ भी गा देंगे तो वो चल जाएगा। अच्छा गाएंगे तो भी चलेगा, अश्लील गाएंगे तो भी चलेगा, कुछ भी घास भूसा उठा गा देंगे तो भी चल जाएगा। क्योंकि भाई नेम फेम मिलने के बाद आपके फ़ैन हो जाते हैं, तो वो लोग देखते ही देखते हैं। अभी आप chandan chanchal को ही देख लो, बहुत दिन से वो इंडस्ट्री में गाना गा रहा था ना, आज उसने एक अश्लील गीत गाया, फड़फड़ाने वाले चार दिन फड़फड़ा गए, क्या उखड़ बिगड़ गया chandan chanchal का, पैसा कमा लिया दबा के। और आज जो pawan singh के गेट पर नौकर बनने की भी औकात नहीं थी, आज pawan singh के साथ फोटो आ रहे हैं। हम यूट्यूबर कितना भी फड़फड़ा लें, क्या ही उखाड़ लेंगे उसका भाई हम। तो भैया इस इंडस्ट्री में अगर आप नए हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं तो सिर्फ दो ही तरीके हैं, एक अश्लीलता, दूसरा कंट्रोवर्सी। अश्लीलता से बहुत सारे लोग आगे बढ़े हैं, कंट्रोवर्सी से भी बहुत सारे लोग आगे बढ़े हैं। टुनटुन यादव, संतोष रेणु यादव, ये लोग क्या गाना गा के आगे आए हैं?
अजी।
एक को देखो तो फेसबुक पर लाइव आके किसी न किसी को गालियाँ देते रहता है दिन भर, और एक को देखो तो उसको जातिवाद से फुर्सत नहीं है, महीने में चार गाने तो जातिवाद पर ही ठोक मारता है वो। तो कुल मिला करके सब कुछ जो है वो यही है। आप सोचो कि मैं आऊँगा, बहुत साफ़ सुथरे गाने लिखूंगा, बहुत साफ़ सुथरे गाने गाऊंगा, बहुत साफ़ सुथरे फिल्में बनाऊंगा, तो भैया आपसे हाथ जोड़कर विनती है, घर की किसी काल कोठरी में ना आराम से सो जाओ खीर खा के, आपके बस की बात नहीं है। ओके, अगला जो सवाल है लिखने वाले हैं उमेश राज, लिखते हैं Jhand G अगर हमारी भोजपुरी फिल्म साउथ भाषा में बनाकर साउथ में चलाया जाए तो क्या ये फिल्म अच्छी कमाई कर पाएगी? भाई ये फिल्म को डब करने में जितना पैसा खर्च होगा ना उतना भी नहीं निकलेगा। जहाँ के लोग बाहुबली, केजीएफ, पुष्पा जैसी फिल्मों को देखकर बोलते हैं कि कुछ खास नहीं था, वो लोग आपका ये आदम के ज़माने का बकवास देखेंगे। मास्टरपीस, माइंड गेम जैसी फिल्में देखने का आदत है उन लोगों को। और हमारी भोजपुरी फिल्म आज भी उसमें लड़की लड़का को आपस में लड़ा करके दोनों में प्यार स्टार्ट किया जाता है। ओके, अगला जो सवाल है लिखने वाले हैं अंकित पांडे, लिखते हैं किसी दूसरे स्टार के गाने में दूसरे स्टार के गाने का लिंक देना कितना सही है? अरे भाई इसका सवाल ही समझ में नहीं आया। दूसरे स्टार के गाने में दूसरे स्टार के गाने का लिंक, अब ये कैसे होगा? अच्छा अभी समझा, अभी समझा, अभी समझा। ये शायद आप pawan singh का जो गाना आया है लाल घाघरा, उसके बारे में बोल रहे हैं कि उसका जो जो गाना है लाल घाघरा, उसका लिंक जो है सारे गामा चैनल पे बहुत सारे गानों के कमेंट में डाल करके पिन किया गया है, यही कहना चाहते हैं ना आप? तो देखिए ऐसा है ना कि लाल घाघरा वो किसका गाना है? सारे गामा का। और सारे गामा ने जो लिंक डाला है वो अपने ही चैनल के गानों में डाला है ना। सारे गामा यहाँ क्या करने आया है? चिपरी पाथने तो आया नहीं है, बिजनेस करने आया है ना। तो इसकी बिजनेस स्ट्रेटजी है, वो कहीं पर भी डाल सकता है, उसकी मर्जी भाई। गाने पे ऐड लगा सकता है, गाने का लिंक शेयर कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, पैसा कमाना है ना भाई उसको। अब वो हमारी तरह फेसबुक पे आके इनके उनके कमेंट में जाके गालियाँ देता थोड़ी बैठेगा। बिजनेस करने आया वो, बिजनेस कर रहा हो, कैसे भी करेगा वो। और वो लिंक जिस भी गाने में डाल रहा है वो गाना भी तो उसी का है, किसी दूसरे के गाने में तो डाल नहीं रहा है। जिस गाने का लिंक डाल रहा है वो भी सारे गामा का है, जिस गाने में डाल रहा है वो भी सारे गामा का ही गाना है, तो अपने ही गाने में डाल रहा है ना, दूसरे का कहाँ हुआ है। अगला जो सवाल है लिखने वाले हैं अविनाश कुमार राय, लिखते हैं हेलो Jhand G सर, कल मैंने भोजपुरी इंडस्ट्री के दो बड़े सुपरस्टार का मूवी यूट्यूब पर देखा। एक फिल्म का नाम है एक दूजे के लिए टू और दूसरी फिल्म का नाम है बापजी। दोनों फिल्म को देख के मुझे समझ में नहीं आया कि फिल्म बनाया है या एल्बम। दो घंटा चालीस मिनट फिल्म में दो घंटे तक सिर्फ गाना ही था, चालीस मिनट में बकवास है। भाई देखो बहुत बड़ा सवाल है आपका, पढ़ूंगा तो शाम हो जाएगा, बट हाँ भाई देखो बात ये सच है कि भोजपुरी में फिल्म तो नहीं बनती है, इसको फिल्म नहीं मजाक कहते हैं, ठीक है।
भुवन बाम आपको पता होगा, बीबी की वाइन्स करके एक चैनल है, उसकी पाँच मिनट की वीडियो एडिट करने में जितना समय लगता है ना, उतने समय में ये लोग दो फिल्में बना लेते हैं। तो सोचो उसमें क्या ही बनेगा, ठीक है। तो ये फिल्म नहीं, सिर्फ एक मजाक है। कुछ लोग जो फिल्म थोड़ा इंटरेस्ट रखते हैं भोजपुरी फिल्म में, अब उन्हीं लोगों को दिखाना है, इतने कम लोग बचे हैं तो उसमें कोई इतना बड़ा बजट क्यों खर्च करेगा, पैसा वसूल तो होता नहीं है। यूपी में आके सब्सिडी के भरोसे फिल्में चल रही हैं तो क्या ही बनाएंगे। और अगला जो सवाल है लिखने वाले हैं सौरभ कुमार गुप्ता, लिखते हैं pawan singh और khesari lal yadav दोनों भाई बोलते हैं तो मीडिया वाले सब विवाद क्यों फैलाते हैं, भैया प्लीज़ रिप्लाई। भाई देखो एक काम, एक बात बताओ कि मीडिया का जो चैनल है उस चैनल पे किस टाइप की वीडियो आती है? तो गाना आता है, फिल्म आती है या कॉमेडी आती है? मीडिया का काम क्या है? दुनिया में अगर सब कुछ ठीक ठाक रहे, सब कुछ एकदम सही सही रहे, तो मीडिया क्या करे? घर पे बैठ कर रोटी बनाए, क्या करे? तो छोटे छोटे मुद्दों को भी बड़ा बना के दिखाना, यही तो उनका काम है ना भाई। तो बड़ा कैसे बनेगा? जब बवाल होगा, जब विवाद होगा, तभी तो बड़ा बनेगा ना। तो ये विवाद इसलिए किया जाता है भाई, उनको भी, उनके भी परिवार हैं, बच्चे हैं, वो कहाँ से खाएंगे जिएंगे भाई। और अगला जो सवाल है लिखने वाले हैं अमित कुमार, लिखते हैं Jhand G हम आपके पास कई वीडियो का लिंक भेजे हैं पर आप कभी भी उस वीडियो को रोस्ट नहीं करते हैं, क्यों? हम पिछले तीन सालों से आपका वीडियो देखते हैं। भाई देखो ऐसा होता है ना कि रोस्ट ऐसे मुंह उठा के किसी का भी नहीं किया जाता है, ठीक है। कोई उल्टी खोपड़ी का आदमी रहेगा स्ट्राइक मार के चैनल बंद करवा देगा, ठीक है। तीन साल से मेहनत करके जो आदमी चैनल को इतना बड़ा कर लेता है, यहाँ तक ला देता है ना, तो उसके पास बहुत बड़ी जिम्मेदारी हो जाती है अपने चैनल को बचाए रखने की। तो हम ऐसे मुंह उठा के किसी का भी रोस्ट नहीं कर सकते, ठीक है। रोस्ट की भाषा सब लोग नहीं समझते हैं, कुछ लोग समझते हैं अरे ये तो मेरा इंसल्ट कर रहा है, तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। जो लोग रोस्ट समझते हैं मैं उन्हीं का रोस्ट करता हूँ, जो नहीं समझते उनका रोस्ट मैं नहीं करता हूँ। ओके, अगला जो सवाल है ये लिखने वाले हैं कृष्णा गुप्ता, लिखते हैं pk aryan और मीडिया के बारे में आपका क्या सोचते हैं? pk aryan, अच्छा वो डोरी चाट वाले गाने के राइटर हैं। देखो उनकी तबीयत ख़राब हुई थी, हॉस्पिटल में एडमिट थे, अब वो ठीक हो गए हैं। पहले उन लोगों का कहना यह था कि मीडिया के टॉर्चर की वजह से उन्होंने जहर खा लिया, कुछ लोग ऐसा बोल रहे थे, बट ये सही नहीं है। फिर कुछ लोग बोले कि फूड पॉइजन हुआ है, इसके बारे में मुझे कुछ नहीं पता है। लेकिन सबसे ज़्यादा लोग यही बोल रहे थे, मतलब पूरा ब्लेम मीडिया पर ही लगाया गया था कि जो कुछ भी हुआ है वो मीडिया के टॉर्चर की ही वजह से हुआ है। मीडिया के ही टॉर्चर के वजह से वो हॉस्पिटल गए, उनका इलाज हुआ और ठीक हो गए। और ठीक होने के बाद उन्होंने जो सबसे पहला काम किया है वो किया है मीडिया को इंटरव्यू देना।
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।